नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका PHARMAROCKS के यूट्यूब एजुकेशन चैनल में। तो आज के वीडियो लेक्चर में हम ऐसे हेल्थ प्रॉब्लम और उसके सॉल्यूशन के बारे में बात करेंगे जिसको मेडिकल टर्म्स के अंदर वेरीकोसिल की समस्या कही जाती है। तो वेरीकोसिल यानी कि ऐसे मेडिकल कंडीशंस कि जिनके अंदर पुरुषों के अंदर उनका जो अंडकोश होता है वहाँ पे एक नस होती है, एक वेन होती है, उसमें सूजन आ जाती है। तो उसी के कारण ये जो प्रॉब्लम जो है वो क्रिएट होता है कि जिसको हम वेरीकोसिल कहते हैं। तो आज हम समझने वाले हैं कि वेरीकोसिल को ठीक होने में कितना समय लग सकता है या फिर उसको बिना सर्जरी भी ठीक कर सकते हैं या नहीं। तो डिटेल में ये जो अलग अलग चैप्टर्स है उसकी हम स्टडी करते हैं आज के वीडियो लेक्चर में और जानते हैं वेरीकोसिल के बारे में डिटेल में। तो शुरुआत करते हैं उसके बेसिक से। तो वेरीकोसिल की समस्या क्या है? तो जो पुरुषों के अंदर उनका जो अंडकोश होता है या फिर जो उनके टेस्टिकल्स होते हैं उनको जो सपोर्ट करने वाली जो बैक होती है वहाँ पे एक वेन होती है। तो वो वेन में क्या होता है, किसी भी रीजन सर जो है वो सूजन आ जाती है। तो यहाँ पे आप देखें तो ये जो वेन है ऊपर की ओर जो पिक में वो नॉर्मल वेन है और नीचे के वाली वेन में आप देखो तो एक सूजन आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी। तो ये जो सूजन आ जाती है यही प्रॉब्लम को जो है वो वेरीकोसिल कहा जाता है। तो आगे उसके हम रीजन समझते हैं तो ये प्रॉब्लम होता क्यों है। तो क्या होता है कि जो हमारी जो वेन्स होती है वो वेन में वाल होते हैं। तो ये वाल का काम सबसे पहले आप समझ लो। तो ये वाल क्या करते हैं कि जब भी हमारा ब्लड जो है वो फ्लो होता है तो उसको एक सेम डायरेक्शन में फ्लो होने में मदद करते हैं। तो जैसे ही मान लो कि ब्लड पहले यहाँ पे एक नंबर पे था और फिर ये नंबर दो पे चला जाता है, तो क्या होता है कि ये जो वाल था वो कम्प्लीटली बंद हो जाता है कि जिससे ब्लड एक पॉइंट से जब दूसरे पॉइंट पे जाता है तो वो रिटर्न नहीं आता, सेम डायरेक्शन में ऊपर की ओर जो है वो बढ़ता जाता है। पर जब किसी को वेरीकोसिल का प्रॉब्लम होता है या फिर वेरिकोज वेन का जो प्रॉब्लम हो जाता है तो क्या होता है कि ये जो ब्लड है वो ऊपर की ओर तो जा रहा है, बट जो वाल जो है वो सही समय पे बंद नहीं होते, जिसके कारण ये जो ब्लड है वो वापस रिटर्न भी आने लगता है। तो जब ये प्रॉब्लम लंबे समय तक रहती है तो जो वेन होती है उसमें एबनॉर्मल ब्लड फ्लो के कारण एक सूजन आ जाती है और ये जो सूजन आ गई है इसी को हम वेरीकोसिल की समस्या कहते हैं। तो फॉल्टी स्विच और वाल एक मेन रीजन बनता है वेरीकोसिल का प्रॉब्लम होने में। तो यहाँ पे मैं वीडियो के बीच में आपको बताना चाहूँगा कि जो हमारी न्यू बुक है वो अब अवेलेबल है। तो यहाँ पे मैं आपको बुक दिखाना चाहूँगा कि जो PHARMAROCKS की जो नई बुक है डिसीज एंड TREATMENT, बीमारियां और उनका उपचार, तो उसको आप ज़रूर से परचेस कर सकते हैं। प्रॉपर ये हार्ड बाइंडिंग में ये बुक अवेलेबल है कि जिसके सभी पेजेस जो है वो कलर है और कलरफुल डायग्राम्स के साथ ये बुक जो है वो आपको मिल जाएगी। तो अगर आपको हमारी ये बुक परचेस करनी है तो दिए गए नंबर पे आप हमें whatsapp कर सकते हैं।
और पिन कमेंट के अंदर आप हमें कमेंट भी कर सकते हैं। आगे समझते हैं तो वेरीकोसिल के कुछ सिम्टम्स क्या है। तो सबसे पहले जो पर्सन है उसको टेस्टिकुलर पेन होता है कि जो टेस्टिकल्स का जो उनका एरिया होता है, जो अंडकोष का जो एरिया होता है, वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा जो है वो दर्द होता है। फिर दूसरा हम सिम्टम देखें तो ऐसा फील होता है कि वहाँ पे कुछ जो है वो चीज़ है और उसके कारण आपको काफ़ी ज़्यादा हैवीनेस फील होता है और वेरीकोसिल के कारण। फिर तीसरा सिम्टम देखें तो साइज़ में डिफरेंस हो जाता है कि एक छोटा एक बड़ा ऐसा हो जाता है कि जिस साइड वेरीकोसिल हुआ है वो साइज़ आपको बड़ी दिखती है और जिस साइड नॉर्मल है वो जो है वो छोटा दिखता है। तो साइज एक डिफरेंस हो जाता है, एक छोटा एक बड़ा। फिर अगर ये समय लंबे समय तक रहती है ये जो प्रॉब्लम, तो क्या होता है कि मेल इनफर्टिलिटी का प्रॉब्लम हो सकता है, लो स्पर्म काउंट का प्रॉब्लम हो सकता है, तो इसको समय पे ठीक करना भी काफ़ी ज़रूरी बन जाता है। तो अब डायग्नोसिस कैसे होगा, तो तुरंत आपको जो है वो आपके हेल्थ केयर प्रोवाइडर को विजिट करना चाहिए कि अगर कोई भी ऐसे सिम्टम्स डेवलप होते हैं तो वहाँ पे एक फिजिकल एग्जामिनेशन करके चेक कर सकते हैं। ज़रूरत पड़ने पर अल्ट्रासाउंड स्कैन भी किया जाता है कि जिससे एग्जैक्ट रीज़न पता चलता है। Because कई बार क्या होता है कि जो साइज में डिफरेंस है वो हाइड्रोसिल के कारण भी होती है कि वहाँ पे पानी जमा हो जाता है। पर ये प्रॉब्लम में क्या होता है कि पानी जमा नहीं होता, पर जो वेन होती है उसमें सूजन आ गई है। तो जब प्रॉपर अल्ट्रासाउंड स्कैन होता है तो ही एक एग्जैक्ट रीजन पता चलता है कि वेरीकोसिल है या फिर आपका हाइड्रोसिल का प्रॉब्लम है। तीसरा, यहाँ पे फर्टिलिटी का भी कोई प्रॉब्लम नहीं हो रहा है या हो रहा है तो वो भी पता चल लगाने के लिए सीमेन एनालिसिस या फिर सीमेन टेस्ट की जाती है, ब्लड टेस्ट भी किया जा सकता है। Because कोई इन्फेक्शन वगैरह हो या फिर कोई दूसरा कोई प्रॉब्लम हो तो वो भी जो है वो पता चल सकता है ब्लड टेस्ट से। अब ट्रीटमेंट की हम बात करें तो जो दर्द है उसको कम करने के लिए पेशेंट को दर्द निवारक जो होते हैं, पेन किलर्स होते हैं, वो प्रिस्क्राइब किए जाते हैं। कि जिसमें हम यहाँ पे देखें तो पैरासीटामोल एक बेस्ट ऑप्शन बनता है कि जिसकी ज़्यादा साइड इफेक्ट्स भी नहीं हो सकती, और अगर वेरीकोसिल के कारण किसी को दर्द भी हो रहा है, बुखार भी है, तो सभी में ये जो है वो आपकी मदद करती है। और दूसरा है आइबुप्रोफेन का भी ऑप्शन बनता है कि किसी को पैरासीटामोल जो है वो सूट नहीं हो रही है तो आइबुप्रोफेन से भी ये प्रॉब्लम का सॉल्यूशन ला ला सकते हैं हम कि पेन हो रहा है तो पेन को कम कर सकते हैं। फिर ये एक यहाँ पे इम्पोर्टेंट बनता है कि जो टेस्टिकल सपोर्टर का जो हम बात करते हैं तो इस तरह से आपको मिल जाता है टेस्टिकल सपोर्टर जो रेगुलर पहनने से जो वेन में जो सूजन होती है वो ज़्यादा नहीं बढ़ती और धीरे धीरे ये प्रॉब्लम जो है वो ठीक होने लगता है। तो यहाँ पे मैं फिर से आपको एड ब्रेक लेके बताना चाहूँगा कि जो हमारी बुक है उसको आप ज़रूर से परचेस कर सकते हैं। बुक को परचेस करने के लिए दिए गए नंबर पे हमें whatsapp कर सकते हैं।
आगे हम देखें तो होम्योपैथी में उसका एक बहुत अच्छा इलाज दिया गया है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं एस बी एल के टैबेकम थर्टी सी एच करके जो ड्रॉप्स हैं, तो इसको लेना कैसे कि जो ग्लास होता है उसमें आपको पानी लेना है, आधे कप जितना भरना है उसको, और 10 से 15 ड्रॉप जो है वो ये इसके डालने होते हैं और इसको दिन में तीन बार जो है वो लेना होता है और ये लंबे समय तक रेगुलर लेने से प्रॉब्लम जो है वो जड़ से ठीक होती है। फिर आर ट्वेंटी फोर ड्रॉप्स भी है, उसको भी सिमिलर तरीके से ले सकते हैं कि हाफ कप जितने पानी में या फिर आधा ग्लास जितने पानी के अंदर 10 से 15 ड्रॉप्स डालने होते हैं और उसको दिन में तीन बार जो है वो लेना होता है। फिर एक टैबलेट्स भी आती है, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि वेरिको वेरी क्लोज करके जो टैबलेट यहाँ पे हम देख रहे हैं कि जिसके अंदर हॉर्स चेस्टनट सीड एक्सट्रैक्ट है, बुचर्स ब्रूम एक्सट्रैक्ट उसके अंदर ऐड है, डायस्मिन है एंड हर्सपेरिडिन के जो टैबलेट्स हैं। तो ये जो टैबलेट का हम डोज की हम बात करें तो एक या दो टैबलेट पर डे के हिसाब से जो है वो दिए जाते हैं। तो ये भी एक अच्छा ऑप्शन बनता है वेरीकोसिल को ठीक करने के लिए। हर्बल्स में हम बात करें तो वरुणा है, कलंचर है, पुनर्नवा, इरंड है, रसना है, तो ये सभी हर्बल्स के ऑप्शन बनते हैं कि जो आपको स्पेशली जो हर्बल स्पेशलिस्ट जो होते हैं वो आपको सजेस्ट कर सकते हैं। तो आयुर्वेदा में भी उसका उपचार है। फिर कौन से डॉक्टर को विजिट करना है अगर ये प्रॉब्लम होती है तो सर्जरी के ऑप्शंस रहते हैं आपके पास, वेरिकोसिलेक्टोमी जो कहा जाता है, लेप्रोस्कोपिक सर्जरी की जाती है कि जिसके लिए एम एस सी आर एफ यानी कि जनरल सर्जरी, यूरोलॉजिस्ट यानी कि यूरोलॉजिकल सर्जन जो होते हैं और एंड्रोलॉजिस्ट को जो है वो विजिट कर सकते हैं कि जिससे ये प्रॉब्लम जो है वो आपका समय होते ठीक हो सके। तो अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा है तो यहाँ पे साइड में क्लिक करके मेरा ये वाला वीडियो भी आप ज़रूर से देख सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़रूर से शेयर करें और बुक परचेस करने के लिए हमें whatsapp कर सकते हैं। Good luck and all the best.